हलो फ्राइब मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल उपन हट पॉफिट में और आज के इस लेट एविनिंग सेशन के अंगर फटा और थोड़ा सा मारिकेट का जायजा यहां पे लेते हैं बहुत जरूरी है और यह कह सकता हूँ कि आज की चौथी वीडि है इसकी प्राइस चल रही है इसमें थोड़ी से एक शौट कॉल है वह मैं आप लोग के साथ अभी शेयर करूंगा बीनबी 521 के आसपस चल रहा है बीनवी पे खास दोर से नज़र रखना लास्ट टैम भी आपनों को कहा है कि बीनबी को उठाने का एक सही रेंज जो है 470- 480 के आसपास तो बिट डाल के छोड़ दो ठीक है और अगें कितने भी कॉल्ट को हमने कवर कि हैं सब के अंदर एंट्री लेना है यह ध्यान रखो ठीक है क्योंकि यह मौगा मिलेगा नहीं मार्केट में जो फिर और ग्रीड इंडेक्स देखते हैं अगर हम यहां पे तो व शूब आपको नहीं कर पा रहा हूँ बट वन डे का चार्ट है बी टी सी का और जो चार्ट पर पैटन्स बने हैं उस चार्ट के पैटन्स का एक हिस्सा जो है 2018 के pattern के एक हिस्से से mail खा रहा है और उसको लगा के रखा है already मैं आपको टेलिग्राम पे वो pattern वगर तरह शेयर कर दूँगा तो अभी तक कह सकते हैं कि last 4-5 हफते जो है हूबहू उस pattern के हिसाब से price की move चल रही है और summer of 2022 will be very exciting for the alt coins alt coins अभी क्यों नहीं बढ़ रहे हैं थोड़े थोड़े बढ़ रहे हैं because जो बड़े खिलाड़ी हैं उनको BTC के अंदर भी entry लेनी है 44,700 के अच्छा कासा buying pressure दिख रहा है और यहां से हम एक bounce back expect करते हैं और एक quick target जो होगा मैं आपको बता रहा हूँ 56,000 तो आप पकड़ की रखो वहां तक जाएगा और जितने भी alt coins हैं न उन सभी alt coins के अंदर भैतर alt coins से सब के अंदर accumulation चल रहा है market में fear होने दो जब तक market में fear नहीं आएगा तो भाईया profit में बिल्कुल मजा नहीं आएगा तो सब में accumulation चल रही है और छटके से सब pump करेगा बैठे के बैठे रहा जाएंगे लोग यह याद रखना बात मेरी एलसलवडोर के तरफ से भी जो tweet आया है उसमें clear cut लिखा है कुनों ने और BTC वगरा बाय किये है और Bitcoin City के तैयारी हो रही है यह होने वाला है फलाना फलाना होने वाला है तो सब ने कुछ investment किया तो कुछ ने कुछ ने कुछ दिमाग में रखा है चलो एकदम बड़ी छलांग नहीं मारेगा BTC लेकिन अफ्कोर्स अपने all time high के असपस यह जरूर मारेगा यह बात आप मेरी याद अखना और अगेन पिछले साल तो हम लोग मिस कर गए BTC एक लाग क्या असपस नहीं गया बट 2022 के अंदर अफ्कोर्स अच्छा खासा में चमात का देखने को मिल सकता है यह मैं आपको कोई जबर्दस्ती मोटिवेट नहीं कर रहा हूँ या कुछ positivity नहीं दे रहा हूँ Bitcoin को कि हाँ इसा positive और positive और नहीं market के structure को fundamental को पगड़के क्या चला है उन सब को मद्दे नज़र रखके मैं यह सारी चीज़े बता रहा हूँ टेकनोलोजी किस लेवल पे जा रही है globalization किस हिसाब से हो रहा है adoption किस हिसाब से हो रहा है उन सब को ध्यान में रखकर यह मैं आपको कह रहा हूँ और यह भी हो सकता है कि 2022 कंदर हमें 2021 जैसी तेज़ी ना देखने को मिले हैं लेकिन फिर भी अच्छी खासी तीज़ी हमें जरूर मिलेगी कि हम एक नए लेवल पे BTC को देखेंगे अब अगर मैं Ethereum की बात करता हूँ और 4 hours की चार्ट पर बात करता हूँ तो Ethereum जो है इसमें थोड़ा सम correction की तरफ देख रहे हैं अभी भी यह price उपर की तरफ गया था और फिर वापी से यहाँ पर एक छोटा सा candle है और एक downtrend line को यह break कर सकता है जो मैं कह सकता हूँ कि अगर यह 3700 से नीचे आता है तो एक उपर वाली market structure है वो तूट जाएगी फिर यह price थोड़ा सा नीचे आएगा नीचे आएगा तो इसको एक जो support मिलेगा वो FIB का 61.8 का ratio है वहाँ पर मिलेगा golden ratio जो लगबग मैं कह सकता हूँ 3500 के आसपास है ठीके तो यहाँ पर एक short वाली entry आप ले सकते हो SL वगर लगा के रखना हो सकता है तो SL आप 3850 के आसपास लगाओ अब याप entry लो 3500 या 3550 के आसपास अपनी जो position उसको close कर देना profit में अगर नीचे की तरफ आता है अगर उपर की तरफ आता है तो SL हिट हो जाने दो ठीके तो यहाँ पर थोड़ी से short scenario देख रहे हैं मुझे Ethereum के अंदर और next मैं यहाँ पर आता हूं Binance के coin के उपर आता हूं क्या करना चाहिए एक बहतर entry जो मिलेगी मेरे साब से मैं वापे से देख रहा हूं 470-460-470 के आसपास मैं एक उमीद कर रहा हूं अच्छे entry की क्योंकि उस level पर फिब का फिबुनाची का 61.8 का एक हमें level मिल रहा है और अगें यह descending wedge pattern है थोड़ा सा अगर नीचे आके फिर वहाँ से अगर यह उपर उठता है अच्छा कासा breakout होगा जो BNB को इस साल के अंदर तो of course 800 से लेके 1000 तक जाएगा जो मैंने आप लोग को पहले भी कहा ह सिर्फ चार रह जाता है patience रह जाती है और जब हम कभी किसी चीज को बोलते हैं कुछ targets को बोलते हैं और तीन चर दिन तक अगर वो target नहीं आता है या हफ्ते भर तक भी नहीं आता है तो लोग के of course comment आते है अरे sir आपने तो बताया था यह तो आया है नहीं आपने ऐसा बताय है तो क्यों नहीं आया ठीक है तो थोड़ी सी patience की जरुवत होती है और again DCA के बारे बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं तो मैं आपको DCA वाली एक वीडियो जरूर आप लोग के साथ लेकर हूंगा तो यह था BTCO और Ethereum के ऊपर और finally एक और जो लोगों ने पूछा था coin के बा December से इसमें downtrend एक था और अभी January से कह सकते हैं कि यह एक sideways में consolidate कर रहा है अच्छे खासे अपने support पे बना के तो right now इसकी price चल रही है 0.0268 के आसपास चल रही है और 0.025 के आसपास आप इसको ले सकते हैं और अच्छे खासे target के लिए 0.035 के आसपास 0.047 के आसपास और एक SL भी लगा के रखना ठीक है 0.021 के आसे लगा के रखना इनके साथा है तो hit हो जाने देना ठीक है लेकिन loss का भी लंबा मत करना यहां से अगर यह उच्छल के उपर के तरफ गया तो बहुत जबर्दर समय आपे profit मिलेगा ठीक है तो यह ज़स्ट एक quick update था on BTC क्यों चाहिए हम कुछ buy करें या ना करें तो again मेरे साब से 44,780 के आसपास एक अच्छा कासा में bounce jack मिल सकता है और 45 जो है important support भी तो उसको तोड़ेगा तो of course थोड़ा सा नीच आएगा बट मेरे साब से buying zone काफी अच्छी खासी है और ethereum हो सकता है 3500 के आसपास भी दिखा दे या 35 350 के आसपास दिखा दे ठीक है और BNB 460-470 के आसपास हमें लेना बनता है ठीक है और अभी आप ले रहे हो तो कोई चिंतावली बात नहीं है उसको DCA करकर रहा अगर नीचे आता तो एक अच्छे कासे लेवल पे DCA कब करना है सबोस कीजिए मैंने अभी लिया है तो अब next तो अलग से इस पर विडियो आ जाएगी तो यह चैस्ट एक विक अपडेट था और कुछ निई उपडेट्स आते हैं तो आपको टेलिग्राम ट्वेटर वगर आपे मैं ज़रूर अपडेट करूँ है ट्वेटर पे मैं अपना ज्यादा टाइम नहीं लागा रहा हूँ व और हाथ अगर सही तरह से मार दिया हमने ले लिया और कोई तो पूरे साल का जो प्रॉपिट है सिफ दो महीने के अंदर हमें मिल जाएगा ठीक है इस वीडियो को फिर वाइंड आप करता हूँ जद्ब भी लेंगे तब तक लिए टेक करें और हैवे ग्रेट टेए